हेलो गाइस, अपने इस वीडियो में जानेंगे Conjunctivitis के बारे में। ये आंखों से संबंधित होने वाली बीमारी है। ये लोगों में क्यों हो जाती है, क्या कारण होते हैं इसके, क्या सिम्टम्स होते हैं और इसका क्या इलाज करना चाहिए, तो यही सब जानेंगे अपने इस वीडियो में। तो वीडियो को पूरा देखें। तो सबसे पहले जान लेते हैं Conjunctivitis होता क्या है। दोस्तों, हमारी आंखों में कंजक्टिवा होती है, इसमें सूजन आ जाती है, तो इसी कंडीशन को Conjunctivitis कहते हैं। इसमें सूजन आने के कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन, वायरल इन्फेक्शन या फिर फंगस इन्फेक्शन। दोस्तों, आजकल Conjunctivitis के काफ़ी पेशेंट्स बढ़ रहे हैं। ये वायरल इन्फेक्शन की वजह से हो रहा है। दोस्तों, एक वायरस है, जब किसी की आंखों के संपर्क में आता है तो वो इन्फेक्शन फैलाता है और आंखों की जो कंजक्टिवा होती है उसमें सूजन आने लगती है। Conjunctivitis एक या फिर दोनों आंखों में हो सकता है। आंखों की यह समस्या छोटे बच्चों में ज़्यादा देखी जाती है, लेकिन यह प्रॉब्लम किसी को भी हो सकती है, एडल्ट्स में भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। ये आसानी से एक से दूसरे में फैलती है। जिन लोगों को एलर्जी होती है धूल से, पानी से या फिर मिट्टी से, पोल्यूशन से, तो उन लोगों को भी ये प्रॉब्लम होने लगती है। इसीलिए साफ सफाई का ध्यान रखना चाहिए, हाइजीन मेंटेन रखनी चाहिए। इसके अलावा और भी कारण हो सकते हैं, जैसे कि ज़्यादा ठंडे माहौल में रहना या फिर ज़्यादा गर्म माहौल में रहना, ऐसे एनवायरनमेंट में रहना जहाँ पर ज़्यादा गर्मी है, पोल्यूशन ज़्यादा है, तो इस कंडीशन में भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। कई लोग ऐसी जगह रहते हैं जहाँ पर पोल्यूशन ज़्यादा होता है, धूल उड़ती है, वहाँ पर भी इन्फेक्शन फैलने के चांस ज़्यादा रहते हैं, जिसकी वजह से लोगों में प्रॉब्लम होने लगती है। इसके अलावा और भी कारण होते हैं, जैसे कि अगर किसी को फ्लू हो गया है, फीवर आने लगा है, टॉन्सिलाइटिस हो गया है, ये टॉन्सिल्स में इन्फेक्शन हो जाते हैं, तो इस वजह से भी लोगों में Conjunctivitis हो सकता है। कोराइजा का इन्फेक्शन हो जाता है या फिर वूपिंग कफ लोगों में हो जाती है, निमोनिया हो जाता है, तो ये भी इन्फेक्शन की वजह से होने वाली बीमारियां हैं, तो इस कंडीशन में भी ये प्रॉब्लम होने लगती है। तो जान लेते हैं इसके सिम्टम्स के बारे में, इसके क्या लक्षण होते हैं। दोस्तों, आंखें लाल हो जाती हैं, आंखों में खुजली होती है, जलन महसूस होती है, आंखों में सूजन आने लगती है, पलकों पर भी आपको सूजन दिखाई देगी और आंखों से कंटिन्यूअस डिस्चार्ज होता है। ये डिस्चार्ज वाइटिश हो सकता है या फिर पस लाइक जैसा, पस के जैसा भी हो सकता है और इसके साथ ही काफ़ी दर्द होता है। अगर ऐसे कुछ सिम्टम्स दिखते हैं तो आपको समझ जाना चाहिए कि Conjunctivitis की प्रॉब्लम हो सकती है, तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। इसके कारण का पता लगाकर ही इसका ट्रीटमेंट किया जाता है। जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर कुछ एंटीबायोटिक्स खाने के लिए भी देते हैं और एंटीबायोटिक्स ड्रॉप भी आंख में डालने के लिए दी जाती है। एंटीबायोटिक मेडिसिन जैसे कि एमॉक्सिसिलिन, पोटेशियम क्लैवुलैनेट, जैसे कि मॉक्सिकाइंड सीवी आती है 625 एम जी की एक गोली, इसको सुबह शाम देते हैं। और इसके साथ ही दर्द और सूजन को कम करने के लिए जीरोडॉल एसपी टैबलेट सुबह शाम देते हैं या फिर ज़रूरत पड़ने पर भी पेशेंट को दिया जा सकता है। आंखों में खुजली हो रही है तो खुजली को कम करने के लिए क्लोरफेनिरामाइन या फिर सिट्रिजिन, लिवोसिट्रिजिन, ये टैबलेट पेशेंट को सुबह शाम खाने के लिए दे सकते हैं। इसके साथ ही ड्रॉप दी जाती हैं आंख में डालने के लिए, जैसे कि जेंटामाइसिन, सिप्रोफ्लॉक्सासिन या फिर मोक्सीफ्लॉक्सासिन। ये एंटीबायोटिक ड्रॉप्स होती हैं जो आंखों के लिए आती हैं। ये पेशेंट को दो बूंद दिन में तीन बार तक आंखों में डालना चाहिए। जो मेडिसिन्स होती हैं ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करती हैं। अगर बैक्टीरियाज के इन्फेक्शन की वजह से Conjunctivitis हो गया है तो वो ठीक हो जाता है। अगर वायरल इन्फेक्शन की वजह से लोगों में Conjunctivitis हो गया है तो वायरल एक से डेढ़ हफ्ते तक रहता है और फिर ये अपने आप ठीक होने लगता है। अगर किसी की इम्यूनिटी ज़्यादा अच्छी है तो वो जल्दी ठीक हो जाता है। एंटीबायोटिक्स वायरल इन्फेक्शन में वर्क नहीं करती हैं, लेकिन फिर भी डॉक्टर के द्वारा एंटीबायोटिक्स दी जाती हैं जिससे कि कोई सेकेंडरी इन्फेक्शन ना हो जाए। तो आज के लिए इतना ही। आपको समझ में आया होगा लोगों में Conjunctivitis क्यों हो जाता है, क्या कारण होते हैं, क्या सिम्टम्स होते हैं और इसका क्या ट्रीटमेंट डॉक्टर के द्वारा दिया जाता है। अगर आप इसके बारे में और भी ज़्यादा जानकारी चाहते हैं, किसी और मेडिसिन के बारे में जानना चाहते हैं, किसी और बीमारी के बारे में जानना चाहते हैं, कमेंट करके बता सकते हैं। इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। Online consultation available है, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगा तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं Subscribe जरूर कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको हमेशा मिलते रहेंगे।